हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल BullBear Stock पर।
हमें शेयर मार्केट में एक्सपीरियंस हो या नहीं, लेकिन डेली कुछ ना कुछ सीखने को जरूर मिलता है और यही आदत हमें सही इन्वेस्टमेंट की तरफ ले जाती है। चलिए बढ़ते हैं आज के कंपनी शेयर की तरफ, लेकिन अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Link Pharma Limited कंपनी के नाम में ही इसका बिजनेस छुपा हुआ है, फिर भी मैं आपको बताना चाहता हूं इस कंपनी का business manufacturing and selling of organic intermediates में है, जिनका यूज फार्मास्यूटिकल्स, एग्रो और केमिकल इंडस्ट्रीज में होता है। शेयर का करंट प्राइस 25.5, बुक वैल्यू 27.1, जबकि स्टॉक फिलहाल 0.94 टाइम्स ट्रेड कर रहा है अपनी बुक वैल्यू से। रिसेंटली आए क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स में कंपनी को 34 लैक्स का प्रॉफिट हुआ था। सितंबर एंड में प्रॉफिट 27 लैक्स का था, तो जून एंड में 32 लैक्स। चाहे आप ईयर टू ईयर की बात करें या फिर क्वार्टर टू क्वार्टर की, प्रॉफिट कंसिस्टेंट और मेंटेन है। कंपनी पर debt 3.95 crore, free cash flow 1.27 crore, annual profit 95 lakh. सभी रिजल्ट्स को देखते हुए हम इस कंपनी को डेट फ्री कंसिडर कर सकते हैं। Return on capital employed 18.7%, return on equity 14.8% और earning per share 2.75। Share holding pattern को देखें तो प्रोमोटर्स की 51.49% होल्डिंग्स देखने को मिली, जो एडुकेट होल्डिंग्स हैं। सबसे बड़ा पॉजिटिव पॉइंट शेयर एक भी गिरवी नहीं है। वहीं पब्लिक की 48.49% होल्डिंग्स। इन्वेस्टमेंट पर्पस के लिए काफ़ी अच्छी कंपनी हो सकती है ये। फाइनेंशियल्स काफ़ी इंप्रेसिव हैं। कंपनी का प्रॉफिट कंसिस्टेंट होने के बाद भी ये डिविडेंड प्रोवाइड नहीं करती। दूसरी ओर डेटर डेज इंक्रीज हुए हैं। वैसे सभी वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट्स को पूरा करने के साथ अपने ऑपरेशन से कैश अच्छा जनरेट कर लेती है। ऐसे स्टॉक्स मैं लाता रहूंगा आपके लिए। बाकी हर प्राइमरी एंड फाइनल डिसीजन आपका होगा। किसी भी शेयर में आप इन्वेस्ट करें, लेकिन सभी फाइनेंशियल्स और इनडेप्थ इन्फॉर्मेशन लेकर ही कोई डिसीजन ले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.